नमस्कार दोस्तों, Career platform आप सबका स्वागत है। मैं आप सबके लिए एक ये वीडियो इसलिए बनाया हूँ कि मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि चार घंटे रेगुलर स्टडी करके हम 90 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स कैसे लाएंगे। दोस्तों, मैं जो भी स्टूडेंट हमारे यहाँ आज तक आया है, मैंने लगभग चार पाँच साल से कोचिंग इंस्टीट्यूट चला रहा हूँ अपना खुद का एकेडमिक कोचिंग, तो मैं देखा हूँ कि मोस्टली जो स्टूडेंट आए हैं हमारे यहाँ, उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट का मैथ्स वीक रहा है और इसका वजह यह है कि वह रेगुलर स्टडी नहीं करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि अच्छा से अच्छा मार्क्स लाए और अपने सब्जेक्ट पर पकड़ बनाना बनाए रखे, तो देखिए रेगुलर स्टडी का मतलब ये नहीं कहते हैं कि आप चार घंटा पर डे पढ़िए और एक रूटीन बना के, मैं ये नहीं कहता कभी भी। आपको स्टडी कैसे करना है कि आप पढ़ाई कीजिए अपने मूड के अकॉर्डिंग, रूटीन मत बनाइए। रूटीन बनाएंगे तो रूटीन बना करके एक से दो दिन तो फॉलो हो जाएगा, दो तीन दिन के बाद फॉलो नहीं होता है। तो कभी भी पढ़िए, मूड के अकॉर्डिंग पढ़िए, लेकिन रेगुलर स्टडी कीजिए। जैसे पर डे अगर आपने चार घंटे का स्टडी कर रहे हैं तो वह रेगुलर बेसिस पे एक अपना टारगेट ओरिएंटेड यानी टारगेट बना करके काम करेंगे तो हंड्रेड परसेंट मेरा उम्मीद, हम उम्मीद करते हैं कि आपका 90 परसेंट से मार्क्स ज़्यादा आएगा। देखिए साथ साथ कुछ मैंने ये भी देख सलाह देना चाहता हूँ आप लोगों को कि कोई भी एग्ज़ाम का अगर आप टारगेट करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट जैसे सीबीएसई बोर्ड क्लास टेंथ का टारगेट कर रहा है, तो उसमें क्या होता है वो एनसीईआरटी बुक बनाता है और चार घंटे हम पर डे पढ़ने से नंबर नहीं आएंगे। एनसीईआरटी तो मेन बुक है ही, उसके अलावा आपको कई सारा एक दो रेफरेंस बुक पढ़ाई बनाइए जिससे आपकी लॉजिक जो है ना थोड़ा डेवलप हो जाए, लॉजिकली सोचने का तौर तरीका बदले, ठीक है, और आपका एडवांस लेवल पे तैयारी हो जाएगी, तभी आपका दिमाग में बातें रुकेगी, ठीक है। तो इसलिए आप अपने मूड के अकॉर्डिंग पढ़िए, ना कि रूटीन के अकॉर्डिंग पढ़िए, लेकिन रेगुलर स्टडी करना बहुत ज़रूरी है, तो आप अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। तो यही मैं कहना चाह रहा था आप लोगों से, इसीलिए करके अपनी सब्जेक्ट को मजबूत कीजिए। Thank you, आज के लिए यहीं तक। Thank you career platform.